तो दोस्तों welcome back to Sameer movie review. क्या तुम लोग रेडी हो एक एक्शन पैक्ड रिवेंज थ्रिलर के लिए? Sector 17 की बात करते हैं, जिसमें बदला, एक्शन और जबरदस्त स्टोरी का परफेक्ट ब्लेंड है। तुम्हें याद है ना जब तुम स्कूल में होते थे और कभी-कभी सोचते थे कि अगर जिंदगी का थोड़ा सा एक्शन सीक्वेंस हो तो कितना मजा आएगा। Sector 17 उसी का एक ऑन स्क्रीन वर्जन है, लेकिन थोड़ा ज्यादा इंटेंस और थोड़ा ज्यादा थ्रिलिंग। तो चलो बिना किसी देर के आज की रिव्यू को शुरू करते हैं। पर हाँ, लास्ट तक रहना क्योंकि एंड में तुम्हें मिलेगा एक प्रोज और एक कॉन्स। तो प्लॉट की तरफ बढ़ते हैं। Sector 17 एक पंजाबी एक्शन फिल्म है जो एक सिंपल इंसान प्रगात की कहानी पे आधारित है। प्रगात अपने पिता के बदले को लेने का एक मिशन शुरू करता है। तुम सोच के देखना, अपने पिता की मौत के बाद अगर तुम अपने दुश्मन को मारने की सोचो तो कितनी गहरी लड़ाई चलती होगी उसके अंदर। प्रगात का सफर शुरू होता है जहां उसको अपने दुश्मन तोंदीलात से बदला लेना है, जो ना सिर्फ उसके परिवार को मार देता है बल्कि उसका जमीन भी छीन लेता है। ये फिल्म अपने आप में एक इमोशनल रोलर कोस्टर है जिसमें एक ड्रामा, एक्शन और एक जबरदस्त रिवेंज की कहानी है। प्रगात को अपने मिशंस में हेल्प मिलती है रानी और बालवीरो के रूप में, लेकिन जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है प्रगात को ये समझना पड़ता है कि बदला सिर्फ उसका पर्सनल मिशन नहीं है बल्कि एक कम्युनिटी का भी मैटर है। अपने रिश्तों और अपने दोस्तों के साथ अपने दुश्मनों को हराने की काफी मुश्किल रास्ते पे चलना पड़ता है। जब बात करते हैं कैरेक्टर्स की तो यहाँ पर राजपाल शर्मा ने प्रगात का रोल प्ले अपनी एक्टिंग से हर एक सीन्स में इम्पैक्ट दिखाया है। तुम्हें लगता है जैसे वो एक नॉर्मल इंसान हो, लेकिन जब उसकी जान पर खतरा आता है तो उसकी फाइट और डिटर्मिनेशन सबको देखना जरूरी हो जाता है। प्रिंस कंवलजीत सिंह जो तोंदीलात का रोल प्ले कर रहे हैं, वो अपने विलन नेचर से पूरी फिल्म को इंटेंस बना देते हैं। तुम्हें लगता है कि ये कैरेक्टर्स अपने ईगो और पावर के लिए किसी भी चीज को मार देने को रेडी है। रानी जो प्रगात के पार्टनर है, उनका कैरेक्टर भी काफी स्ट्रॉन्ग है। कवि सिंह ने उनका रोल काफी अच्छा किया है, जिसमें वो एक सपोर्टिव और करेज कैरेक्टर का रूप में नजर आती है। बालवीरो की आंट के कैरेक्टर से भी फिल्म में एक इमोशनल एंगल आता है जो प्रगात की जर्नी को और मीनिंगफुल बनाता है। मनीष भट्ट की डायरेक्शन में एक जबरदस्त रियलिज्म दिखाई गई है। फिल्म में हर एक्शन सीक्वेंस को रियलिस्टिक रखा गया है, जिसमें तुम्हें लगता है कि तुम खुद वहां हो। अब सिनेमाटोग्राफी भी काफी इंटेंस है, जहां हर एक शॉट्स में तुम्हें टेंशन और सस्पेंस फील होती है। नीरज सिंह की सिनेमाटोग्राफी फिल्म को विजुअली अपीयरिंग बना देती है और हर एक्शन सीन्स तुम्हें अपने सीट से उठने पर मजबूर कर देते हैं। अगर तुम्हें एक्शन पसंद है तो Sector 17 में तुम्हें हर सीन में एक्शन मिलने वाला है। प्रगात का रिवेंज मिशन उसके लाइफ का सबसे बड़ी लड़ाई है। जब वो अपने दुश्मन के सामने खड़ा होता है तब हर एक्शन सीक्वेंस काफी इंगेजिंग और इंटेंस होता है। तुम्हें हर पंच, किक और कार चेज में थ्रिल मिलती है, जिसमें तुम्हारे दिल की धड़कन तेज हो जाती है। एक खास बात जो मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि एक्शन सीन्स को ज्यादा ड्रामेटिक नहीं बनाया गया है। हर सीन में रियलिज्म और जो तुम्हें असली वर्ल्ड में ले जाता है। तुम्हें लगता है कि ये सब कुछ तुम्हारे आसपास ही हो रहा है। फिल्म का म्यूजिक जहाँ एक साइड इंटेंस है, वहाँ बैकग्राउंड स्कोर फिल्म के मूड के साथ काफी वेल सूट है। तुम्हारे इमोशंस को कनेक्ट करने में म्यूजिक काफी मददगार है। जब प्रगात अपने फाइनल शोडाउन की तरफ बढ़ता है तो बैकग्राउंड स्कोर तुम्हें सस्पेंस और थ्रिल को डबल कर देगा। म्यूजिक का ये एस्पेक्ट फिल्म के नैरेटिव्स को और ज्यादा ग्रिपिंग बनाता है। अब चलो प्रोज और कॉन्स की भी बात कर लेते हैं। तो Sector 17 में जो एक्शन का ब्लेंड है वो फिल्म को काफी इंगेजिंग बनाता है। हर ट्विस्ट टर्न्स के साथ तुम्हें नए लेवल्स और सस्पेंस का एक्सपीरियंस होता है। कैरेक्टर डेवलपमेंट भी काफी अच्छा है। प्रगात की जर्नी को हर एक स्टेप के साथ डिटेल से दिखाया गया है। इस फिल्म का जो इमोशनल डेप्थ है वो भी इसके ड्रामेटिक एक्सेप्ट को काफी इनहेंस करता है। अब कॉन्स की भी बात कर लेते हैं। फिल्म का फेस थोड़ा स्लो हो जाता है जब वो इमोशनल और रिलेशनशिप ड्राइवन सीन्स पे फोकस करता है। एक्शन और सस्पेंस के सीन्स को देखते वक्त तुम्हें थोड़ा बोर भी हो सकते हो जब फिल्म अपने कैरेक्टर डेवलपमेंट में ज़्यादा टाइम स्पेंड करती है। अब कंक्लूजन की भी बात कर लेते हैं। तो अगर तुम्हें एक action packed emotional intense revenge thriller चाहिए तो Sector 17 को मिस मत करना। ये फिल्म एक जबरदस्त एक्सपीरियंस है जिसमें तुम्हें सस्पेंस, एक्शन और ड्रामा का परफेक्ट ब्लेंड मिलेगा। और अगर तुम्हें विलन्स का होता हुआ एक्शन देखना पसंद है तो ये फिल्म तुम्हारे लिए ही है। अब फाइनल वर्डिक्ट, फिल्म काफी इंटरटेनिंग है, एक जबरदस्त रिवेंज थ्रिलर है, बस थोड़ा फेस स्लो लग सकता है कुछ मोमेंट्स में, लेकिन अगर तुम्हें एक्शन और इंटेंस ड्रामा चाहिए तो Sector 17 डेफिनेटली देखना। तो यही था मेरी आज की रिव्यू Sector 17 के ऊपर। अब अगर आपको ये रिव्यू पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट रिव्यू में नेक्स्ट मूवी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।